हेलो ए स्टुडेंट आज के कलास में हम रियल अनलाइसिस के कुछ बेसिक टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे पहला हमारा आता है पार्टिशन्स पार्टिशन्स का ही दूसरा नाम होता है डिशक्षन और इसी को हम कहते हैं नेट और फो क्लोज इंटर्वल तो यहाँँ पर हमारा आता है लेट आई is equal to दूसरा इंटर्वल आ, B ला फैनाइट दूसरा इंटर्वल मतलब अगर हमारे पास आई is equal to यह कलोज इंटर्वल आ, B दिया हुआ है और हम क्या कर रहे हैं एबी को कई sub interval में divide कर रहे है हमने लिखा a is equal to x0 less than x1 less than x2 less than x3 dot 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 xn is equal to b then the finite order set p is equal to तो जो यहाँ पर हमने sub interval किया है x0, x1, x2 यह सारे हमारे p कहलाते हैं इसी को हम कहते हैं partition of i the enclosed interval i1 अब क्या है हर दो points के बीच का अगर हमें length चाहिए तो जैसे हमें x0 और x1 तो इसको हम i1 कहेंगे मतलब i1 interval के अंदर जो points लेंगे वो x0, x1 आएगा i2 के अंदर जो हम लेंगे वो हमारा x1, x2 आएगा वैसे ही ir का अगर हम बात करते हैं तो xr-1, xr तो वैसे i1 आगर हम बात करते हैं xn-1, xn determined by p और इसे हमें determine कहाजता है p के दोरा r known as उसी को हम segment of the partitions कहते हैं मतलब segment of partitions बात करें तो यही हमारा आगया जैसे i1 का बात करें xn, x1 या फिर ir का बात करें xr-1, xr यह सारे जो हमारे होते हैं इनको हम segment of partition of a fee कहते हैं अब हमारा क्या होता है हर दो point के बीच का length निकालना होता है तो जो हम length निकालते हैं तो हमने यहां लिखा the length of the r sub interval मतलब जैसे यह ir हमने लिखा है xr-1, xr तो हमने जब हमें किसी length निकालना हो दो point के बीच का तो हम कैसे निकालते हैं destination minus source मतलब यहां पर destination का काम xr कर रहा है और source का काम जहां से चलना start किया हूँ xr-1 कर रहा है तो यहां पर हमने लिखा del r is equal to xr-xr-1 जो यहां पर del r है यह हमारा length of r sub interval को denote करता है तो इस तरह से हमने लिखा del r is equal to xr-xr-1 अब हमें note करके एक चीज़ मैं आपको बता रही हूँ कि del r is equal to होता है del 1 plus del 2 plus dot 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 मतलब अगर हमें del r का sum करना हो तो r का value एक बार 1 put कर देंगे एक बार 2 put कर देंगे एक बार 3 put कर देंगे dot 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 n तक जाएंगे तो उसी के sum को sum of del r is equal to this होता है तो अगर हम del 1 का बात करते हैं तो del 1 हमारा x1 minus x note आजाता है वैसे del 2 का बात करते हैं तो x2 minus x1 आजाता है तो यह मैंसे del n का बात करेंगे तो xn minus x note आजाएगा अब जो हम ब्रेकेट खोल देंगे तो हम क्या देखेंगे कि सारे points कर जाएंगे दो points रह जाएंगे एक हमारा xn रह जाएगा और एक हमारा x note रह जाएगा xn यहापे देखिए आपको दिख रहा होगा positive में है xn और जो minus x note जो हमारा negative है मिन्स हमारा rest जो बच गया वो xn minus x note बच गया xn यह last point हमारा आता है दिसको हमने b कह दिया और x note हमारा को यह starting का point आता है दिसको हमने a कह दिया मतलब xn minus x note जो है वो हमारा b minus a के हो गया अब हम बात करते हैं norm of partitions का अब norm of partitions क्या होता है magnitude जो होता है उझे हमारा norm होता है magnitude का मतलब होता है maximum value सेम वही से norm भी वही होता है तो हम किसका नए maximum value देखते हैं तो यहाँ पर हमने लिखा है the length of the interval xr minus 1,xr of the partition p will be called its norm and denoted by norm जब हम magnitude का बात करते हैं तो magnitude के case में हम एक ही mod से हमारा कम चल जाता है एक हमें mod की ज़रोद पड़ती है लेकिन जब हमें बात करते हैं norm का हमें दो mode लगाना होता है बस magnitude और इसमें यही फर्क होता है notation का otherwise value उसमें भी हम maximum value लेते हैं यहाँ भी हम maximum value लेते हैं अब हम बात करते हैं upper and lower Ryman और Darbox sum अब इसका मतलब क्या होता है upper sum हम निकालेंगे lower sum निकालेंगे तो यह हम कैसे निकालते हैं उसके लिए सबस पहले हम एक function लेते हैं जिसको किसी close interval के अंदर कहते हैं कि define है तो हमने लिखा the function f which is defined in close interval a, b is also necessarily bounded in each sub interval और यह क्या है जो हमने function लिया और इसके अंदर जो sub interval लेंगे वो bounded है तो हमने यहाँ पर कहा capital MR और small MR तो यहाँ पर capital MR जो है वो supremum का काम कर रहा है और जो हमारा small MR है वो हमारा infimum का काम कर रहा है तो यह हमने लिखा capital MR, small MR are the supremum and infimum of f in IR और IR का मतलब हम कह सकते है XR-1, XR उपर मैंने लिख रखा है then two sums are follows तो हमें दो sum इस मिलता है पहला हमारा मिलता है UP, F P मतलब partition F मतलब जो हमने function लिया उसके बारे में तो UP, F जो हमारा आ जाएगा अब हम क्या करेंगे जो हमने supremum लिया है supremum और जो हमने उपर length निकाला था del जो हमारा था वो हमारा length था तो दोनों को multiply करकर के add कर दे जाएगे means M1, del 1, plus M2, del 2, plus dot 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 Mn, del n तो इसको अगर हम short में लिखते हैं तो R is equal to 1 से लेना start करते हैं और R is equal to n तक लेते हैं इसको हमने लिखा दूसरा हमारा होता है L, P, F P वही सही partition है F हमारा function है अब हम small M1 लेंगे जो capital M था वो हमारा supremum का काम कर रहा था और small M जो है वो हमारा infimum का काम कर रहा है M1, del 1, plus M2, del 2, plus dot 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 Mn, del n और इसको हम short में लिखेंगे जैसे यहाँ पर हमने short में लिखा तिसको भी हमने short में लिखा इसी को हम lower darbox sum क्याते हैं तो ही हमने नीचे लिख दिया कि U, P, F is called upper darbox sum and L, P, F is called lower darbox sum of F corresponding to the partition P अब हमने note करके एक बात लिखी है कि for every partition P on close interval A, B we have तो हम एक relation जानते हैं क्या कि जो lower sum हम निकालते हैं वो less than equal to होता है upper sum के अब हम बात करेंगे upper and lower Raman integral अब जब हम देख लेते हैं upper sum, lower sum उसके बाद हमारा आता है upper and lower Raman integral तो हमने लिखा let F be define वैसे ही हम function को कहेंगे किसी interval के अंदर define है तो हमने लिखा let F be define on close interval A, B then for every partition P on close interval A, B जो हम partitions ले रहें इस interval के अंदर तो we have तो अभी एक relation होता है क्या कि M M मतलब हो गया हमारा infimum B minus A B minus A अभी हमने उपर में del R का हमने जो sum किया था उसमें हमने B minus A निकाला तो M B minus A less than equal to L P, F less than equal to UP, F less than equal to M B, A यह हमारा एक order में यह relation होता है मतलब यह less than this के और this less than अब यहाँ पर M हमारा infimum है और capital M हमारा supremum है F का अब last हमारा आता है upper and lower integral अब upper integral क्या होता है तो उसके बारे हम देखेंगे the infimum of the set of the upper sum जो हमने upper sum निकाला उसके set का infimum value हम लेते हैं is called the upper integral of F over close interval और इसको denote किया जाता है integration of A to B अब हम क्या करते हैं upper के case में upper limit पे बार लगा देते हैं B का बार FxDx तो इसको यह जब भी इस type का हमें कहीं पे दिखेगा तो हम समझ जाएंगे कि यह upper integral का बात किया जा रहा है यहाँ पे तो हमने लिखा अब इसका value क्या होता है यहाँ पे हमने कह दिया the infimum of the set of upper sum मतलब upper sum का infimum हमने यहाँ पे लिखा is equal to infimum of U P, F हाँ और P जो है is a partition of इस interval के अंदर इसका partitions लेते हैं फिर हम बात करते हैं lower integral the supremum of the set of the lower sum L P, F is called the lower integral of F over A, B अब हम क्या करते हैं जैसे हमने upper में क्या किया upper limit पे बार लगाया था तो अब हम क्या करेंगे जब lower integral का बात आएगा तो lower limit पे हम बार लगाए तो lower limit का काम यहाँ पर यह कर रहा है हमने A पे बार लगा दिया different दिखाने के लिए notation हमा लगाए उसके बाद last हमारा आता है Ryman integral कभी कभी हम ऐसा दिखते हैं कि lower integral और upper integral का value सेम होता है जब दोनों का value सेम हो जाता है तो उस case में हम उसको Ryman integral करते हैं तो हमने लिखा A bounded function F is said to be Ryman integral और Ryman integral को ब सिंपली इंपली integral भी कह सकते हो over close interval A,B if its upper lower integral are equal मतलब अगर इसका upper और lower दोनों integral सेम होता है upper and lower integral are equal तो हमने लिखा A to B यह हमने लिखा है upper integral के लिए यह हमारा lower integral के लिए और this को हम this से denote करते हैं तो हमने लिखा जो Ryman integral हुआ वो A to B FxDx अब जब हम इसका Ryman का question करेंगे तो उसमें यह सारे concept की जरूत होगी करेंगे सारे तो हमने लिखाऊ जब हमने शीरिप गृब तो पहमने लिखाई